हेलो दोस्तों, फाइनली महिंद्रा कंपनी लॉन्च करने जा रही है Mahindra Thar का 5 डोर मॉडल। और Mahindra company Thar 5 Door SUV को 2023 में ही लॉन्च करने वाली है इंडियन फोर व्हीलर मार्केट में। और उसके साथ ही अपकमिंग Thar 5 Door SUV को काफी टाइम से स्पॉट भी किया गया है इसकी टेस्टिंग के दौरान। इसकी फोटोज और वीडियोस सोशल मीडिया में काफी ज्यादा वायरल भी हो रही है और इसी वजह से इसका इंडियन मार्केट में हमें अच्छा खासा डिमांड भी देखने को मिल रहा है। और अगर हम लोग बात करते हैं Mahindra Thar की, तो इंडियन मार्केट में Mahindra Thar का हम लोगों को अच्छा खासा डिमांड देखने को मिल जाता है और लोग Mahindra Thar को पसंद भी करते हैं। और मार्केट में इसी डिमांड को देखते हुए महिंद्रा कंपनी Thar का 5 डोर मॉडल लॉन्च करने वाली है 2023 में और इसकी लॉन्चिंग हमें जल्द ही देखने को मिलेगी। Thar 5 Door SUV की लुकिंग और डिजाइन की बात करें तो इसकी लुकिंग और डिजाइन तो हमें ऑलमोस्ट सेम ही देखने को मिल रही है Thar के 3 डोर मॉडल के जैसे। यह हमें boxy look and muscular profile में देखने को मिल जाती है। ओवरऑल इसकी जो लुकिंग है काफी बेहतरीन है और लोगों को पसंद भी आने वाली है। कंपनी ने इसमें थोड़ा बहुत ही चेंजेस और मॉडिफिकेशंस किया है, जैसे कि इसमें हमें 5 डोर्स देखने को मिल जाएंगे और उसके साथ ही इसमें हमें डिफरेंट सीटिंग कॉन्फ़िगरेशंस भी ऑफर किया जाएगा, अच्छा खासा बूट स्पेस और उसके साथ ही डिफरेंट कलर ऑप्शंस भी देखने को मिल सकते हैं। अपकमिंग Mahindra Thar के फ्रंट व्यू की बात करें तो फ्रंट व्यू में हमें राउंड शेप हेडलैम्प ऑफर किया गया है और उसके साथ ही new design bumper, slanted front grills, Mahindra company का ट्विन पीक लोगो, ये सभी फीचर्स हमें फ्रंट सेक्शन में देखने को मिल रहा है। और इसके रियर व्यू में हमें टेल लाइट, रियर डोर और स्पेयर व्हील ऑफर किया जाएगा। और उसके बाद इसके साइड व्यू को अगर हम लोग देखते हैं तो साइड व्यू में हमें आउटर रियर व्यू मिरर देखने को मिल रहा है, जो कि हमें बॉडी कलर में ही देखने को मिलने वाला है। और उसके साथ ही लार्ज साइज एलॉय व्हील्स, जो कि डेफिनेटली काफी हेल्पफुल होने वाले हैं ऑफ रोडिंग में। और इस अपकमिंग 5 डोर मॉडल में हमें शायद ही 3 डोर मॉडल के जैसे कन्वर्टेबल रूफ देखने को मिल सकता है। लीक्स और इन्फॉर्मेशन तो यही निकल के आ रही है कि कंपनी 5 डोर मॉडल में हमें कन्वर्टेबल रूफ ऑफर नहीं करने वाली है, पर अगर कंपनी ऑफर करती है तो सिर्फ हमें टॉप वेरिएंट्स में ही देखने को मिलेंगे। तो फाइनली इसके बाद देखते हैं इस अपकमिंग एसयूवी के इंजन स्पेसिफिकेशंस को। तो महिंद्रा कंपनी ने इंजन स्पेसिफिकेशंस में भी कोई भी चेंजेस नहीं किया है, इसमें हमें सेम ही इंजन स्पेसिफिकेशंस देखने को मिल रहे हैं Mahindra Thar 3 Door SUV के जैसे। इसमें हमें दो इंजन ऑप्शंस ऑफर किया जाएगा, पहला 2.0 लीटर टर्बो पेट्रोल यूनिट और दूसरा 2.2 लीटर डीजल यूनिट। वैसे ये दोनों engine unit best and powerful engine units हैं, जो कि डेफिनेटली हमें इसमें बेस्ट परफॉर्मेंस प्रोवाइड करेंगे। और अगर हम लोग बात करते हैं इसकी ऑफ रोडिंग परफॉर्मेंस की, तो कंपनी इसकी ऑफ रोडिंग परफॉर्मेंस के लिए अपकमिंग Thar में हमें four we four system offer करने वाली है, जो कि डेफिनेटली ऑफ रोडिंग में बेस्ट परफॉर्मेंस प्रोवाइड करेगा। पर इसमें दिक्कत यह है कि फोर वी फोर सिस्टम हमें सिर्फ टॉप वेरिएंट्स में ही ऑफर करेगी कंपनी, इसके बेस वेरिएंट में फोर वी फोर सिस्टम देखने को नहीं मिलने वाला है, क्योंकि फोर वी फोर सिस्टम के कारण इसकी जो प्राइसिंग है हमें ज़्यादा देखने को मिल सकती है, जो कि इसके टॉप वेरिएंट में ही देखने को मिलेगी।
और इसके फीचर्स की बात करें तो फीचर्स तो हमें सेम ही देखने को मिल रहे हैं Thar थ्री डोर एसयूवी के जैसे। इसके फीचर्स और इंजन स्पेसिफिकेशंस में हमें ज़्यादा चेंजेस देखने को नहीं मिल रहा है। तो इन सभी फीचर्स और स्पेसिफिकेशंस के साथ Thar 5 Door एसयूवी जल्द ही लॉन्च होने वाली है इंडियन फोर व्हीलर मार्केट में 2023 में। हालांकि अभी तक इसकी प्राइसिंग कंफर्म नहीं हुई है, पर इसकी प्राइसिंग हमें लगभग 15 लाख से 20 लाख तक देखने को मिल सकती है। और जब यह एसयूवी इंडियन मार्केट में लॉन्च होगी तो हमें तगड़ा डिमांड देखने को मिलने वाला है। तो दोस्तों उम्मीद है आपको यह वीडियो और इन्फॉर्मेशन पसंद आई होगी, तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए ताकि आपको ऐसी ही अपडेट्स और इन्फॉर्मेशन मिलती रहे। Thank you for watching.